आ रही ले छपरा हिले बलिया हिले लाल तोहरी लचके जब कमरिया सारी दुनिया हिले लाल तोहरी लचके जब कमरिया। मैं हूँ लाल टमाटर जैसा चकाचक। ओरिजिनल सरदार बंदे ने कभी ऐसा आउटफिट नहीं पहना, साउथ इंडियन आउटफिट। जान कढ दी ओ मेरी जान कढ दी, कुड़ी पटाखा मेरी जान कढ दी। मैं पापा जी के साथ कभी भी ऑन कैमरा अभी तक नहीं आया। बॉलीवुड में चाचा जी ने धमाल मचाई है, उनके सारे हिंदी गाने नंबर वन है कि मैं ऐसे घर में पैदा हुआ and my father happens to be the living legend and अभी भी उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। हो दुनिया यारा रंग बरंगी ना है भैड़ी ना है चंगी, सुन यारा बोले एक तारा मेहंदी दा यारा तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन दा दा दा।
हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया और मैं हूं Rajni Dubey और आज हमारे साथ है बहुत ही खास मेहमान और आज की जो यंग जनरेशन है उनके फेवरेट gurdeep mehndi. इनका नाम ही काफ़ी है। सबसे पहले कैसे हैं आप?
सत श्री अकाल जी, मैं हूँ लाल टमाटर जैसा चकाचक।
Thank you so much. सबसे पहले आपके जो सॉन्ग आया इनिप्पू, उसका मीनिंग जानना चाहेंगे।
जी। इनीपू का मतलब है सो स्वीट, ये तमिल भाषा का एक वर्ड है and just to make the conversation थोड़ा सा interesting with the South Indian girl, तो लगा कि uh, उससे बात करने का जो रास्ता है वो कुछ इंटरेस्टिंग हो, तो इनीपू वहीं से इंस्पायर्ड है।
जब कोई पंजाबी सिंगर हो, शुरुआत धूम धड़ाके से ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? तो सबसे पहले आपका कोई फेवरेट सॉन्ग हम सुनना चाहेंगे जो धड़ाकेदार हो एकदम।
जी। मैं सुनाना चाहूँगा आपको।
हाँ।
जान कढ दी ओ मेरी जान कढ दी, कुड़ी पटाखा मेरी जान कढ दी।
इनिप्पू, मैंने मैंने आपको बोला सो स्वीट।
इन हाँ, thank you ji, thank you, thank you so much, thank you so much.
ये इस गाने में देखा जा रहा है कि एक पंजाबी साउथ इंडियन लुक में काफ़ी क्यूट लग रहा है, पगड़ी के साथ लुंगी। <laughs> तो कितना मतलब कितना आपको प्रैक्टिस करना पड़ा?
प्रैक्टिस एज इन, देखिए अगर आप गाना सुनेंगे, आपने सुना ही है गाना, तो पंजाबी हिंदी लैंग्वेज में है एंड ये ज़रूर है कि कभी किसी ने uh, सरदार लुक में uh, या ओरिजिनल सरदार बंदे ने कभी ऐसा आउटफिट नहीं पहना, साउथ इंडियन आउटफिट।
मैंने सुना सुना। हाँ।
एंड जो विजन सोचा था कि it would look different and innocent, है ना, कि भाई very with with respecting all the cultures we have in India, तो उसको उस अटायर को उस तरीके से पहने कि हाँ उसकी शोभा भी बनी रहे और जो ये पंजाबी बंदा कहना चाह रहा है वो वो थोड़ा मैसेज कन्वे भी हो जाए। तो या वो सोचा डिफरेंट था एंड I am glad कि आप लोगों को पसंद आया।
कितना मज़ा आया है सॉन्ग करने में, जिस तरह से लुंगी पहन के आपने डांस किया है पगड़ी के साथ, बहुत अच्छा लग रहा है।
जी।
तो कितना मज़ा आया था सॉन्ग को करने में और कितना स्ट्रगल भी हुआ क्योंकि एक लुंगी के साथ डांस करना।
जी शूट करते करते मज़ा तो आया ही था। जब हम लिख रहे थे with king Ricky and प्रूफ म्यूज़िक प्रोड्यूसर हैं। तो हम लोग वो बहुत बहुत सारी वाइल्ड थॉट आ रहे थे, इनोसेंट थॉट, क्यूट क्यूट थॉट और मतलब डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स थे कि भाई साउथ पंजाबी और uh, के साथ कैसा मतलब मर्ज होके आएगा। एंड उसमें एक लाइन है कि केले वाले पत्ते उत्ते अंब दा अचार, मतलब केले वाले पत्ते के ऊपर पंजाबी अंब का अचार हो और पराठा हो तो मज़ा ही आ जाए। तो लिखते हुए भी बहुत मज़ा आया था गाना। एंड ऑफ कोर्स शूट के टाइम पे तो फिर you know you wearing lungi और वो वो लुक बड़ा अच्छा लग रहा था।
हाँ।
It was very interesting and it was very happening, मज़ा आया, इट वाज गुड।
इसमें देखा जरा जो स्टोरी है, एक पंजाबी मुंडा साउथ इंडियन गर्ल को पटाते हुए नज़र आ रहा है।
जी।
<laughs> गुरदीप को रियल लाइफ में ऐसा कुछ करना पड़े तो?
कर देंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है। मैं पंजाबी बंदा हूँ, मैं कहीं भी चले जाऊँगा, आप बताओ वहाँ निकल जाएंगे हम। <laughs> ज़रूर।
आपका एक गाना था सहेली, जिससे आपको बहुत नेम फेम मिला था, उसके बाद बैक टू बैक आपके कई हिट सॉन्ग आए, तो उसके बारे में कुछ शेयर करना चाहेंगे?
जी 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 जी। अ, सहेली गाना था, बिग thanks to Bohemia पाजी, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और थैंक यू कहना चाहता हूँ, क्योंकि सहेली ट्रैक लिखा था इक्का पाजी ने, है ना, जो रैपर है। एंड उसमें ऐसा ही था कि वी कुछ थोड़ा क्वर्की होना चाहिए, कुछ लिरिक्स में हटके होना चाहिए। एंड वो मेरा एक पहला सिंगल ऑडियो था, तो वो मेरे दिल के बहुत करीब रहेगा, पास रहेगा। And I loved it and I am glad कि आपने सहेली का मेंशन किया। सो सहेली भी is one of those track जो मुझे बहुत पसंद है, मेरे मेरे दिल के करीब है।
आपके पापा लेजेंड रहे, कितना कुछ सीखने को मिला daler mehndi से आपको, और क्या कुछ मतलब टीच करते जब आप गाने आते हो तो कहते हैं ना कि घर में कोई रहे तो सिखाता है यहाँ पे आप गलत हैं, यहाँ पे आप सही हैं, तो किस तरह से आप सीखने को मिलता है उनसे आपको?
जी जी हम्म, जी। अ, ये एक ब्लेसिंग है you know कि मैं ऐसे घर में पैदा हुआ and my father happens to be the living legend and अभी भी उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। ये है कि uh, ना कि सिर्फ म्यूज़िक पर एथिक्स, मैनर्स, उठना बैठना, बात करना और व्यवहार कैसे अच्छा बनाए रखना, तो वो सारा कुछ सीखने को मिलता है, which is not just Daler Mehndi but a father you know teaching son और चिल्ड्रन। तो uh, वो कहानी uh, में मैं फॉर्चुनेट हूँ that I have a father like him and it's a blessing.
आप बॉलीवुड में भी डेब्यू कर चुके हैं, मेरी शादी करवा दो, तो फिर से कोई प्लानिंग है आपकी बॉलीवुड में आने की?
जी। और uh, जो uh, uh, जो ये कोलैबोरेशन हुई है, बिग thanks to Saregama, है ना, और जो कि जैसा आप जानते हैं कि सारेगामा एक बहुत माना और इफ़ेक्टिव म्यूज़िक इंडस्ट्री होल्ड करने वाला इंडस्ट्री है, कंपनी है, जो इस इंडस्ट्री को अच्छे से you know चलाता है and it's part of this industry for a very long time. And I am hoping कि सारेगामा के through something और the other we will crack something good, जो एक्टिंग फॉर्म में भी हो, जो अपने म्यूज़िकली कल्चर को साथ लेके कुछ डिफरेंट अच्छे तरीके से हो।
अगर आपकी म्यूज़िक सफ़र की बात करें तो कितना स्ट्रगल करना पड़े?
जी।
कहते हैं कि अगर कोई गॉडफादर रहता है तो उन्हें स्टार किड्स होने का भी बेनिफिट बहुत हद तक मिलता है, तो क्या आपको मिला या फिर स्ट्रगल करना पड़ा आपको?
जी। जी। अब स्ट्रगल तो देखिए सबके साथ ही है, आप स्टार किड हैं नहीं हैं, एंड क्योंकि काफ़ी लोगों ने, जो लोग मुझे जानते हैं या जो लोग नहीं जानते हैं, ज़्यादा फादर डियो कभी देखा नहीं होगा। मतलब मैं पापा जी के साथ कभी भी ऑन कैमरा अभी तक नहीं आया। ऑफ कैमरा बहुत सारी पिक्चर्स हैं, बहुत सारा है, बट यही था कि वो भी बहुत क्लियर थे, मैं भी बहुत क्लियर था कि उन उनके हिसाब से अगर मैं अपना इंडस्ट्री में एक अलग मुकाम हासिल करता हूँ, उसकी वाह-वाह, उसकी अप्रिसिएशन तीन गुना ज़्यादा होगी। और वही मैं you know I focus on doing that. That's why this is a big collaboration, Gurdeep Mehndi and Saregama with this EP Prince of Pop.
अभी सारेगामा के साथ आपकी 2024 की शुरुआत हुई, कैसा एक्सपीरियंस रहा?
जी। uh, बेहतरीन से भी बढ़कर, क्योंकि जैसा वीडियो बन के आया है, जैसी you know एक वाइब है कंपनी में प्रिंस ऑफ पॉप पूरी ईपी को लेके, वो मेरी उम्मीदों से कहीं ज़्यादा बढ़कर है। एंड नॉर्मली क्या होता है कि uh, आप uh, कुछ एक्सपेक्टेशन लेके आते हैं बड़ी कंपनी से और फिर वो एक्सपेक्टेशन वैसी उतरती नहीं तो आप मायूस हो जाते हैं। मैं uh, हमेशा से इसी बात पे uh, मैंने फोकस किया है कि आप, ये एक्चुअली म्यूचुअल होता है, ऑर्गेनिकली भी थोड़ा हिट होता है, फिर कंपनी पुश करती है और फिर आपको भी उतना क्रिएटिव होना पड़ता है। तो मैं ये सोच के आया था कि हाँ, मायूस नहीं होना, जो होगा देखी जाएगी, पर मेरी उम्मीदों से ज़्यादा और बेहतरीन बनकर सारेगामा ने सपोर्ट किया है। एंड it's ये तो शुरुआत है, अभी देखिए आगे पटाखा पा देना सी, देखो।
पंजाबी इंडस्ट्री में बहुत सारे पंजाबी पॉप सिंगर हैं, तो कितना कंपटीशन आप मानते हैं?
जी। अरे ज़ीरो कंपटीशन ही नहीं है, क्योंकि ये भाइयों के साथ थोड़ा ना कंपटीशन होता है, सारे तो भाई भाई हैं, कहीं ना कहीं कहीं से मिल जाते हैं। मैं मेरा कंपटीशन सिर्फ मैं खुद हूँ, जो मैंने पिछला काम किया है, जो मैंने पिछला शो किया है, जो मैंने पिछली आ, कोई भी क्रिएटिविटी ऐसी की है जो मुझे लगा कि you know बेहतरीन है, उससे और बेहतर क्या हो सकता है, उससे और क्रिएटिव क्या हो सकता है, उससे और अच्छा क्या हो सकता है। So yeah I I I do see myself only as a competitor and वही मेरे सिनेरियो में वर्क कर रही है and and I am enjoying it.
As a singer अगर आपको कुछ बोलते हैं ना म्यूज़िक इंडस्ट्री में चेंज करना हो, कहते हैं ना हर इंडस्ट्री में कोई ना कोई आता है कुछ चेंजेस करना चाहता है, तो आप क्या चेंजेस करना चाहेंगे?
कुछ बड़ा चेंज तो मैं ऑफ़र नहीं करना चाहूँगा क्योंकि आजकल वैसे ही थ्रू सोशल मीडिया म्यूज़िक हर एक जॉनरा या हर एक चीज़ की जो लाइफ है बहुत छोटी हो गई है। हाँ, अगर हो तो मैं लाइफ बड़ी करना चाहूँगा। अब वो हो कैसे होगी नहीं हो सकती पता नहीं, पर ये ज़रूर है कि कोई भी चीज़ आती है तो फ्राइडे सैटरडे संडे में सीमित हो जाती है या एक दो दिन में ही वो सीमित हो जाती है। आज के टाइम पे इनफैक्ट ऑपोजिट हो गया है। पहले ऐसा होता था कि जब चीज़ें आती थी उसकी लाइफ बड़ी होती थी और इमीडिएट हिट होता था।
हम्म।
आज अगर गाने को अगर हिट होना है तो उसकी लाइफ को बड़ा करने के लिए उसको खुद एक महीना लग जाता है बड़ा होते होते। तो वो लाइफ जो है ना, वो चीज़ों की जो प्रोडक्ट की है वो बहुत छोटी हो गई है। कंटेंट ही इतना भर के आ रहा है हर दिन। यू अगर आपको नहीं पसंद तो स्वाइप कर दो, आप ऊपर स्क्रॉल कर लो, है ना, इट्स लाइक दैट.
हाँ, नए नए सिंगर आ रहे हैं।
तो बस मैं लाइफ के ऊपर फोकस करना चाहूँगा ऑन म्यूज़िक, you know उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो थोड़ी बड़ी हो जाए।
लेकिन पंजाबी सॉन्ग्स ऐसे होते हैं भले किसी को समझ में आए ना आए, लेकिन पसंद हर कोई करता है, बच्चा हो क्या कोई, और जैसे ही लगता है सब झूमने लगते हैं, मोस्ट ऑफ द ऐसे सॉन्ग्स होते हैं।
जी। जी। जी।
तो इस पर आपका क्या रिएक्शन रहेगा?
कन्विक्शन की गेम है और मस्ती है ना। आप अपना अपना म्यूज़िक अपना खुद अगर आप इंजॉय करते हैं तो डेफिनेटली आप वो जो इन्जॉयमेंट है, वो जो कन्विक्शन से आप गा रहे हैं, वो आप उनके दिल तक पहुंच रहे हैं और वो जब कनेक्ट होता है ना तब बंदा फील करता है कि फिर क्या होता है, फिर language is not the barrier, है ना। म्यूज़िक शुरू से पुरातन टाइम से ऐसे ही रहा है कि उसकी कोई भाषा जो है वो होती नहीं है, वो अपने आप में झूमने वाली कहानी है। And we are blessed you know to be a part of Punjabi culture, Punjabi family, Punjabi industry where you know आपके लहजे में ही पंजाबी है and it's all about vibe. वो वो जो दिल का कनेक्शन है वो पंजाबियों का जल्दी हो जाता है।
बॉलीवुड में कई लेजेंड सिंगर हैं, सोनू निगम हुए, कुमार सानू हुए, आपके पापा हुए, तो क्या सीख सीखने को मिलता है इन लोगों से और कौन सी क्वालिटी आप सोचते हैं कि इनकी मुझ में होनी चाहिए?
जी। जी। हम्म। फायर, जो इनकी जो फायर है ना, जो आपने नाम लिए हैं, वो उनकी जो फायर है और गिव अप ना करने वाली कहानी, वो बड़ी काबिल तारीफ़ करने वाली चीज़ है, है ना। और उसी को आई लुक फॉरवर्ड की जय भाई इन लोगों ने इतने लंबे अरसे तक वही फायर मेंटेन करके रखी है, वही जज्बा, वही जुनून, और वही चीज़ है कि you should not give up, you should always be there. खड़े रहो, वेट करो कि परिणाम क्या होगा। वो बहुत ना ऐसा हो जाता है कि यार फिर मैं इस चीज़ को इसी चीज़ के लिए इंतज़ार कर रहा था, but when you enjoy it and आप बोलते हो कि नहीं मुझे कंटिन्यूटी में रहना है, I want to give again and again back to back, तो वो सीखने वाली चीज़ है उनसे।
हम्म। आपके अगर Instagram पे नज़र डालें तो एक से बढ़कर एक रील्स है आपके, आप कई लैंग्वेज में गाने को क्रिएट करके गा देते हैं, तो कहाँ से क्वालिटी आई आपके अंदर?
जी। अरे शुक्रिया। जी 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 जी। हाँ। अ, क्योंकि दादाजी मेरे मेरे पहले गुरु रह चुके हैं, तो वो कीर्तन करते थे और गुरबानी के अंदर काफ़ी बहुत डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस का you know के साथ जुड़ के वो एक गुरमुखी लैंग्वेज बनी है, जिसके अंदर फ़ारसी भी है, जिसके अंदर हिंदी भी है, संस्कृत भी है और काफ़ी चीज़ें हैं। और पापा जी का जन्म हुआ था पटना में, पटना साहब बिहार में, तो उनको बिहारी लैंग्वेज, भोजपुरी लैंग्वेज काफ़ी अच्छी आती है। तो फिर पापा जी यूएस थे तो उनके अफ़गानी दोस्त काफ़ी थे, तो उनको फ़ारसी और ये सब पश्तो वो भी बहुत आती है। फिर बॉलीवुड में चाचा जी ने धमाल मचाई है, उनके सारे हिंदी गाने नंबर वन है। तो लैंग्वेज ऐसा बैरियर नहीं था। इनफैक्ट सुनने में मिलता था तो ऐसा लगता था कि हाँ इसके ऊपर थोड़ा काम करेंगे तो बेहतर साउंड कर सकते हैं। और जब कभी किसी ऐसे लैंग्वेज वाले बंदे को उसका कुछ गाना सुना दिया तो अप्रिसिएशन ज़्यादा मिलती थी। गुजराती को गुजराती सुना दिया, मराठी को मराठी, तो मज़ा आने लग गया। और फिर उसके ऊपर थोड़ा वर्क किया and now people you know they love me singing in different different languages.
Bhojpuri की आपने बात की, भोजपुरी में कुछ बनाया आपने?
जी बनाया नहीं है पर बचपन में सुना बहुत है। तो आ रही ले छपरा हिले बलिया हिले लाल तोहरी लचके जब कमरिया सारी दुनिया हिले लाल तोहरी लचके जब कमरिया। पता नहीं अच्छा गाया कि नहीं, मुझे जितना मैंने सुना उतना मैंने दे दिया।
अरे सो स्वीट, बहुत अच्छा आपने गाया, बहुत अच्छा। <laughs> मैं खुद बिलोंग करती हूँ यूपी से, बहुत अच्छा आपने गाया है।
शुक्रिया जी, शुक्रिया,
यही तो क्वालिटी है आप में जो आपको बहुत आगे ले जाएगी।
शुक्रिया शुक्रिया
आपने कोई गाना रिक्रिएट किया हुआ काफ़ी बहुत सारे लैंग्वेजेस में, वो ज़रूर सुनना चाहेंगे।
जी।
थोड़ा धमाकेदार होना चाहिए जो ऑडियंस सुने तो झूम उठे।
आ, मैं फ़िलहाल तो अ, अपनी इनीपू जो है ना, इनीपू की कुछ लाइनें आपके लिए गाऊंगा। हो लैकमे दा लिप ग्लॉस ब्यूटी जिੱਦਾਂ हॉट सॉस बेबी तेरा Santa Claus tell me what you need किन्नी स्वीट मिठी ट्रीट बेबी आजा बैक सीट वजे बीट ऑन रिपीट दिल दा वूफर छੱਡੇ हीट इन्नी पू इन्नी पू किन्नी सोहनी लगे तू इन्नी पू इन्नी पू किन्नी सोहनी लगे तू इन्नी पू।
ये नेपो। <laughs>
ठीक है जी
आपके अंकल हैं मीका पाजी, बहुत हिट गाने उन्होंने दिए हैं, तो किस तरह से इंस्पायर होते हैं आप उनसे?
जी जी। अ, जो उनका काम करने का तरीका है वो बहुत ही फ्रेश एंड यंग है एंड उनका जो टोन है है ना, that is one in billion. वैसा टोन ना पैदा होगा और ना ही कभी पैदा हुआ है। तो वो जो यूनिकनेस है ना, वो जो मस्ती है उनकी भाषा में, उनके शब्दों के उच्चारण में, वो सिर्फ उनके पास ही है। वो वो मैं काफ़ी कोशिश करता हूँ कि वो मस्ती अपने गाने में लेके आ सकें, क्योंकि जब आप किसी को किसी के सामने गाना गा रहे हैं या आप वो बंदा गाना सुन रहा है, वो आपकी अगर वो पाँच परसेंट भी कन्विक्शन से वो चीज़ समझ जाता है ना, तो गाना हिट हो जाता है। तो वो जो शरारत है ना उनके गाने में, वो एक सीखने वाली बात है और वो जल्दी आप अडेप्ट नहीं कर सकते, उसके लिए बहुत मेहनत और बहुत प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है।
लेकिन आपके गाने भी शरारत है, जिस तरह से आपने अभी गाया है।
अभी मैंने बोला ना, काफ़ी मैंने सीखा है उनसे, तो कुछ ना कुछ मिलता ही रहता है, लेते ही रहते हैं। जी।
आपने इनिपो जो सॉन्ग किया है, को स्टार के साथ बिहाइंड द सीन की कुछ यादें, कहते हैं ना जब रोमांटिक सीन आता है या कुछ मस्ती वाले आते हैं, तो कुछ आपके जहन में हो तो शेयर करिए।
जी। जी। जी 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 नासिक में हम शूट कर रहे थे एंड स्टेफ़ी पटेल उन्होंने शूट किया है। मैं नासिक में पहली बार उनको मिला था, पर मैं इतना ज़्यादा वार्तालाप हो नहीं पाया था क्योंकि मैं ऑलरेडी अपने काम में बिज़ी था। शो से आ रहा था, एक जगह शो पे जा रहा था, पर मुझे पता चला दैट उनको फीवर था hundred and two, hundred and two, hundred and three and कड़कती धूप में मंदिर में बगैर, आप मंदिर में तो स्लीपर्स और फुटवेयर तो आप अलाउ ही नहीं है, कड़कती धूप में फीवर में उन्होंने परफॉर्म किया and she is looking very good, very beautiful.
हाँ।
Hats off to Steffi. That is one thing which I would appreciate and which I should, and I liked that कि द स्पिरिट, you know, क्योंकि आप ऑल द वे यहाँ से नासिक गए हैं और इतना क्रू, इतना टीम, आप अगर मना कर सकते थे, she could have refused, but उन्होंने मना नहीं किया, उन्होंने वो डिलीवर किया एंड रिजल्ट आपके सामने है।
आपके फैंस जानना चाहेंगे कि गुरदीप किस तरह से आगे अब सरप्राइज़ करने वाले अपने फैंस को, क्या कुछ नया लेके आने वाले?
जी। इनफैक्ट मैं चाहता हूँ कि सर फैंस मुझे सरप्राइज़ करें। प्रिंस ऑफ पॉप पूरी ईपी है on all the audio platform, streaming platforms पे। कौन सा गाना आपको अच्छा लगा जो आप नीचे कमेंट करके बताएंगे, वो हम उसका वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। तो आप मुझे सरप्राइज़ कीजिए कि आपको कौन सा अच्छा लगा गाना।
जाते जाते एक आपके पापा का सॉन्ग तुनक तुनक वाला, जो बहुत हिट सॉन्ग था, सुनना चाहेंगे।
ज़रूर, हो दुनिया यारा रंग बरंगी ना है, भैड़ी ना है चंगी, सुन यारा बोले एक तारा, मेहंदी दा यारा तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन दा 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 तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन तुनक तुनक धुन।
मस्ती तो है आपकी आवाज़ में।
Thank you ji, thank you.
Lastly जाते जाते अपने फैंस को क्या मैसेज देना चाहेंगे और आज की यंग जनरेशन है उनको?
सो तमाम दर्शकों को मैं यही कहना चाहूँगा कि मेहनत कीजिए अपने टैलेंट पे, जो है उसको निखारिए, उस पर फोकस कीजिए, क्योंकि hard work hard work always pays. आपको किस्मत के भरोसे रहें या ना रहें वो बात की बात है, पर अगर आप अपनी चीज़ को प्रैक्टिस करते हैं लगातार बार बार, I am hundred and ten percent sure कुछ ना कुछ उसका नतीजा मिलता ही है, whether it is fame, whether it is money और वेदर इट इज़ अप्रिसिएशन. और आपको तो पता है आर्टिस्टों को वाह में ज़्यादा मज़ा आ जाता है। तो that is one thing which I would like to say that hard work, you know, आप मेहनत करते रहिए एंड कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर निकलेगा।
एक पंजाबी स्टाइल में मैसेज।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਦੋਸਤੋ। ਸਾਡੀ ਐਲਬਮ ਹੈਗੀ Prince of Pop online, so please जैसा प्यार आपने औरों को दिया है इनीपू गाने को दो, एंड नॉट जस्ट इनीपू, वारी, नशा, जान, चारों गानों को आप प्यार दो। And till then lots of love. Gurdeep Mehndi ਚੱਕ ਦੇ ਫੱਟੇ।
Thank you so much हमसे बात करने के लिए and all the best for your song.
Thank you ji, thank you, thank you so much.